Good evening and welcome to the chemical science. तो आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं हम Shapiro reaction. इस वीडियो को देखने से पहले मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप पहले इसके पहले जस्ट पहले की वीडियो बमफोर्ड स्टीवेंस रिएक्शन की वीडियो ज़रूर देखें, क्योंकि बमफोर्ड स्टीवेंस रिएक्शन का दूसरा रूप ही हमारे पास हमारा है Shapiro reaction. दोनों रिएक्शन एक एक जैसी हैं। क्या क्या डिफरेंट है मैं आपको बता दूं। सिर्फ इसमें ये जो इन उसमें जो था इनऑर्गेनिक बेस था, इसमें ऑर्गेनिक बेस है, बस यही डिफरेंट है, बाकी सब सेम है। उसका मैकेनिज्म भी सेम है, बस वहाँ पर दो बमफोर्ड स्टीवेंस रिएक्शन में मैकेनिज्म जो था वो दो पार्ट में डिवाइड हो गया था, protic solvent and aprotic solvent में। जब आप देखेंगे तो आपको वहाँ पर पता चलेगा। और इसमें बस एक एक से एक वे में होता चले हो, होती चली जाएगी मैकेनिज्म, यही डिफरेंट है बस। बाकी Bamford Stevens reaction and Shapiro reaction दोनों सेम है। उसमें भी था हमारे पास कार्बोनिल कंपाउंड प्लस हाइड्राजीन, और यहाँ पर था हमारा इनऑर्गेनिक बेस बमफोर्ड में, यहाँ पर है ऑर्गेनिक बेस जैसे कि ब्यूटिल लिथियम। यही हमें ज़्यादा यूज़ करना है, इसलिए मैंने यहाँ पर ब्यूटिल लिथियम लिखी है, और भी कोई ऑर्गेनिक बेस हो सकते हैं। और फॉर्मेशन ऑफ अल्कीन होता है, उसमें भी फॉर्मेशन ऑफ अल्कीन होता है। अब मैं बार बार उसमें उसमें नहीं करूँगा, आप पहले वो वीडियो देख लेंगे फिर आपको समझ में आएगा। रिएक्शन भी मैंने सेम लिखी है जो बमफोर्ड स्टीवेंस रिएक्शन में थी, बस मैकेनिज्म थोड़ा सा डिफरेंट होना है। ये रहा हमारे पास कार्बोनिल कंपाउंड, ये रहा हमारा हाइड्रोजन, और ये दोनों को मर्ज करके जो हमारे पास कार्बोनिल कंपाउंड है और हाइड्रोजन है वो दोनों अलग अलग हैं। अब इन दोनों आपस में मर्ज हो चुके हैं, ये है और ये ब्यूटिल लिथियम से जब रिएक्शन कराएंगे तो ये होगा। इतनी बात हम बमफोर्ड स्टीवेंस में भी कर चुके हैं। अब मैकेनिज्म देखते हैं इसका हम। मैकेनिज्म आप बमफोर्ड स्टीवेंस में इन दोनों को जब मैंने दिखाया है तो इसको काफ़ी डिटेल में बताया है, आप वहाँ से इसको देख लेंगे। अभी मैं इसको शॉर्ट में करूँगा, इसकी और इसकी मैकेनिज्म। बाद में जब हमारा जो मेन रिएक्टेंट ये वाला है इसे लेकर हम जब हम ब्यूटिल लिथियम करेंगे उसको हम डिटेल में करेंगे। इस फिलहाल हम इसको शॉर्ट में करते हैं क्योंकि इसको बमफोर्ड स्टीवेंस में काफ़ी डिटेल में बताया गया है। देखिए ये हमारे पास कार्बन कंपाउंड और जब हाइड्रोजन को हम मिक्स करते हैं तो क्या होता है, ये हमारे पास ऑक्सीजन जो है वो ये और यहाँ से H2, यहाँ से हमारा मिलकर ये दोनों H2O minus H2O निकल जाता है और ये आपस में एक दूसरे से जुड़ जाते हैं। यानी कि ये जो N है वो डबल बॉन्ड N से यहाँ जुड़ जाए, या फिर मैं डबल बॉन्ड को इधर ही N से डायरेक्टली जोड़ दूंगा। जैसे कि ये हमारे पास है C जो है यहाँ पर डबल बॉन्ड O से जुड़ा था, अब ये जो C है वो डबल बॉन्ड N से जुड़ जाएगा। यही डबल बॉन्ड जो है वो सीधे इस N से कनेक्ट होगा, ये H2O यहाँ से निकल जाएगा। अब मैं सीधे इसको यहाँ से लिखता हूँ, अगर आपको डिटेल जाननी है तो आप इससे पहले वाली वीडियो देख लेंगे। ये हो गया are to, ये हो गया आर थ्री, सी इधर आर वन है, double bond N H, N के बाद एच नहीं है ना, इसके बाद वाले एन पर है, इसके पास है एच और, और है टी एस। अब इसको कराते हैं हम ब्यूटिल लिथियम बेस। ब्यूटिल लिथियम हमारा क्या है, बेस है, B U minus L I plus. तो ये बेस क्या करेगा, एच प्लस यहाँ से निकालेगा, एच प्लस यहाँ से निकल जाएगा, यहाँ पर इस एन पर आएगा माइनस चार्ज। लिखते हैं हम, यहाँ तक सेम रहेगा हमारा, उसको हम पहले लिख लेते हैं। C H R one, C H हमने लिख लिया, R one R two R three, ये आर टू आर थ्री, और इस सी एच से ये रहा सी, इसी से लगा हुआ आर वन, और इसी से लगा हुआ डबल वन एन, फिर इस एन से लगा हुआ है, अब इस एन से लगा हुआ एन, फिर उससे एन से लगा हुआ टी एस, और इस पर एन पर आया दो इलेक्ट्रॉन और आया माइनस चार्ज। और इस एच को भी हम दिखा देते हैं नीचे की साइड यहाँ पर। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा हमारा, अब जो हमारी बम्फोर्ड स्टीवेंस रिएक्शन थी यहाँ तक होने के बाद हमारी दो पार्ट में डिवाइड हो गई थी, प्रोटिक सॉल्वेंट में एंड एप्रोटिक सॉल्वेंट में। लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं होगा। अब ये जो एच है ये अपना बॉन्ड इस साइड मूव करेगा, ये इस साइड बॉन्ड इस साइड मूव होगा, यहाँ से एच प्लस निकल जाएगा, और फिर ये वाला बॉन्ड इस साइड मूव हो जाएगा, इस साइड मूव हो जाएगा, और यहाँ से फिर ये टोसाइल ग्रुप निकल जाएगा माइनस टी एस। तो इस नाइट्रोजन को देखो, ये वाला बॉन्ड जब इस साइड घूम कर आएगा तो एक इलेक्ट्रॉन इस नाइट्रोजन को मिलेगा, और इससे एक इस नाइट्रोजन से एक इलेक्ट्रॉन जा रहा है, यानी कि जो इस पर निगेटिव चार्ज है वो निगेटिव चार्ज बना रहेगा, उस पर पड़ा रहेगा, कोई उस पर डिफरेंट नहीं आएगा। और बाकी जहाँ पर सिंगल था यहाँ पर डबल बॉन्ड हो जाएगा, और यहाँ पर डबल बॉन्ड था यहाँ पर सिंगल हो जाएगा, और यहाँ पर भी डबल हो जाएगा। चलिए अब देख लेते हैं, इधर उसको लिख लेते हैं C R two R three, और ये एच निकल गया यहाँ से, और ये वाला बॉन्ड इस साइड मूव हुआ, यानी कि अब यहाँ पर डबल बॉन्ड आ जाएगा, ये डबल बॉन्ड कार्बन। अब इस कार्बन से लगा हुआ एक आर वन है, और इस कार्बन से लगा हुआ सिंगल बॉन्ड से एन, इधर आर वन और सिंगल बॉन्ड से एन, यहाँ तो हो गया, हो गया। अब इस एन से double bond N, double bond N, और इस पर दो इलेक्ट्रॉन और माइनस चार्ज, यहाँ तक हो गया। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, चलिए नीचे चलते हैं। अब ये माइनस चार्ज जो है, जो दोनों इलेक्ट्रॉन है वो अपना एक इलेक्ट्रॉन देकर इधर बॉन्ड बनाएगा, एक बॉन्ड इधर बनता हुआ जैसे आएगा और ये वाला बॉन्ड इस साइड से ब्रेक हो जाएगा, यानी कि कार्बन पर माइनस आ जाएगा। इस नाइट्रोजन का क्या हाल होगा, इसे एक इलेक्ट्रॉन मिलेगा और इसका एक इलेक्ट्रॉन गया तो इस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन इस नाइट्रोजन का, इसके पास दो इलेक्ट्रॉन थे, एक इलेक्ट्रॉन इसे देगा तो इस पर आएगा पॉजिटिव चार्ज और इसके पास निगेटिव पहले से है तो पॉजिटिव निगेटिव मिलकर हो जाएंगे न्यूट्रल, यानी कि एन जो है वो अपना एक इलेक्ट्रॉन इसे देगा तो वो न्यूट्रल हो जाएगा। और यहाँ से क्या हो जाएगा, ये बॉन्ड इस साइड से टूटेगा तो ये माइनस एन टू यहाँ से निकल जाएगा, माइनस एन टू यहाँ से निकल जाएगा। और यहाँ पर हमारे पास क्या बचेगा, सी और इधर are to are three, फिर डबल बॉन्ड सी, फिर इस सी से लगा हुआ आर वन और इस पर minus charge, C double bond C, इससे लगा हुआ ये आर वन और इधर लगा हुआ ये are to और ये आर थ्री और इस पर दो इलेक्ट्रॉन और माइनस चार्ज, ये हो गया। अब इसके बाद क्या करेंगे, हम इसको करा देते हैं किसी इलेक्ट्रोफाइल से रिएक्ट, या फिर H plus से ही करा दें तो H plus आकर यहाँ पर लग जाएगा, वही हो जाएगी हमारे alkene, C double one C R one R two R three H, ये हो गई हमारी अल्कीन, अल्कीन का फॉर्मेशन हो गया। तो ये थी हमारी Shapiro reaction. अब इसको हम बमफोर्ड में भी हमारा मिला जुला के कुल प्रोडक्ट यही बनता है, बस उसमें थोड़ी सी मैकेनिज्म अलग होती है। आप वो वीडियो देख लेंगे, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक। अब इसकी शॉर्ट ट्रिक क्या है, शॉर्ट ट्रिक तो वही सेम होगी ना, जब ये रिएक्शन ही सेम है <clears throat> तो शॉर्ट ट्रिक भी हमारी सेम होगी। रिएक्शन में रिएक्टेंट प्रोडक्ट सब सेम है, बस बेस अलग है। बेस का मतलब क्या है, एच को निकालना है। जब रिएक्टेंट और प्रोडक्ट हमारा सेम है तो ट्रिक भी वही सेम होगी ना। जैसे क्या होगी, अगर हमारे पास कार्बोनिल कंपाउंड और हाइड्रोजन दिया होगा तो यहाँ से एच टू ओ निकाल देंगे और इस इस डबल बॉन्ड को इस नाइट्रोजन से कनेक्ट कर देंगे। ये तो हम समझ चुके हैं, ये हो जाएगा। फिर इसके बाद जब ब्यूटिल लिथियम से कराएंगे यानी कोई बेस से कराएंगे तब हम इसको यहाँ से निकालेंगे, इसको यहाँ से निकाल देंगे और इस डबल बॉन्ड को इस बगल वाले डबल बॉन्ड पर, इस डबल बॉन्ड को हम इसके बगल वाले कार्बन पर डबल बॉन्ड कर देंगे और इस एच को इस कार्बन के पास भेज देंगे बगल वाले कार्बन पर, और यहाँ पर जो एच था वो चला गया बगल वाले कार्बन पर। अब यही करना है हमें। दो तीन एग्जाम्पल देख लेते हैं, हो जाएगा हमारी Shapiro reaction ख़त्म। और बाकी आप आपको कोई डाउट है, कोई कन्फ्यूज़न है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ लेंगे। तो अब देख लेते हैं कुछ और क्वेश्चन शॉर्ट ट्रिक से। <clears throat> चलिए सबसे पहले पहला क्वेश्चन देखते हैं।
इसमें हमारे पास ये रहा कार्बोनिल ग्रुप और ये हमारा हाइड्रोजन, हाइड्रोजन जो हमारे पास होता है N H two N H, और इधर कोई भी लगा हुआ हो हमें उससे दिक्कत नहीं है। तो सबसे पहले हमें क्या देखना है, तो सबसे पहले अभी तो इन्हीं दोनों की रिएक्शन होगी, कैसे होगी, तो यहाँ पर देखिए ऑक्सीजन है और यहाँ पर एच टू है, तो यहाँ से माइनस एच टू हम निकाल देंगे, माइनस एच टू को तो निकाल देंगे। फिर क्या होगा, इस जो दो डबल बॉन्ड है इसको उठाकर हम इसके ऊपर रख दें, यानी कि एन से इसको कनेक्ट कर देंगे। यहाँ से जो दो हाइड्रोजन निकल रहा है इसको उठाकर इसके ऊपर रख दें, यानी कि डबल बॉन्ड रहेगा और उसके बाद एन, फिर उसके बाद ऐसे रहेगा। चलिए देखते हैं कैसे। One two three four five six, ये डबल बॉन्ड है। अब इसके बाद एन, एन यहीं से अटैच कर दें, एन, फिर एन के ऊपर है एन एच, फिर एन एच के ऊपर है S O two, S double bond O, इसके ऊपर है ए आर। ये हो गया। अब इसके बाद करना है हमें बी यू एल आई यानी कि बेस से। अब इसके बाद हमें क्या करना है, बी यू एल आई से करना होता है तो हम इसको यहाँ से इतने पार्ट को हटाकर इसके बगल वाले कार्बन पर डबल बॉन्ड बना देते हैं। अब चाहे हम डबल बॉन्ड इस साइड बनाएं चाहे डबल बॉन्ड इस साइड बनाएं, दोनों में प्रोडक्ट हमारा सेम बनेगा। One two three four five six, यहाँ था ना, ये था। अब इसके बगल वाले कार्बन पर हम यहाँ पर एक डबल बॉन्ड बना देंगे, हो गया, ठीक। अब जो हाइड्रोजन की बात हो रही थी कि हाइड्रोजन यहाँ से हटकर कहाँ लग रहा है, तो यहाँ पर देखो दो हाइड्रोजन है और यहाँ पर देखो कोई भी हाइड्रोजन नहीं है। तो अब यहाँ पर क्या देखेंगे हम, यहाँ पर एक हाइड्रोजन है और यहाँ पर भी एक हाइड्रोजन है, तो एक हाइड्रोजन यहाँ से हटकर एक हाइड्रोजन यहाँ पे जा रहा है। तो यहाँ पर हमने हाइड्रोजन को विजिबल नहीं किया तो इसलिए हमें दिख नहीं रहा था, तो अभी हम इसको इस तरह से दिखा भी सकते हैं। अब देखते हैं हमारा दूसरा क्वेश्चन। दूसरे क्वेश्चन में भी हमारे पास क्या दिया है, ये रहा हमारा कार्बोनिल, कार्बोनिल ग्रुप और ये रहा हमारा N H two N H A R S O two, A R S O two वही है, बस यहाँ पर इसको लिख दिया गया है, इसका स्ट्रक्चर नहीं बनाया गया। तो यहाँ से एच टू और यहाँ से ओ, माइनस एच टू ओ निकलेगा, ठीक। और इस एन को हम यहाँ पर अटैच कर देंगे, ये एन फिर उसके बाद N H A R S O two उसके बाद लग, लगेगा। चलिए देखते हैं यहाँ पर कैसे करना है हमें उसको अटैच। सबसे पहले हम रिंग बना लेते हैं, एक बाण यहाँ पर है। अब ये डबल बाण यहाँ से जुड़ेगा एन, फिर इस एन से क्या जुड़ा हुआ है एन एच, इस एन से जुड़ा हुआ है एन एच, फिर इससे जुड़ा हुआ है N H A R S O two, S O two A R लिखें या A R S O two लिखें, कोई भी दिक्कत नहीं है, ए आर एस ओ टू हो गया हमारा। अब इसके बाद हमें करना है टू बी यू एल आई से, बी यू एल आई दो है, कोई दिक्कत नहीं, बेस है, यहाँ से ये ग्रुप हमारा निकलेगा, इतना तो हमारे पास निकलना है। अब ये डबल बॉन्ड या तो इस साइड आएगा या तो इस साइड आएगा। अब किस साइड आएगा आप देखिए, बताइए, देखकर बताइए कहाँ किस साइड से निकलेगा। इसमें देखिए दोनों त, दोनों तरफ से प्रोडक्ट सेम बन रहा था तो किसी भी साइड से निकल जाता, दोनों साइड, इधर भी हाइड्रोजन था इधर भी हाइड्रोजन था। और इसमें क्या देखेंगे हम, इधर हाइड्रोजन है लेकिन इधर क्या कोई हाइड्रोजन है जो निकल कर इस साइड आकर लगने वाला है। तो वन टू थ्री फोर बाण, ये जो कार्बन है वो चार बाण से पहले ही जुड़ा हुआ है और इसके पास कोई भी हाइड्रोजन नहीं है, तो ये डबल बाण जो है वो यहाँ पर आएगा और एक हाइड्रोजन जो यहाँ से निकल कर इस कार्बन से आके लगेगा। और मेरा कहने का मतलब है ये डबल बाण यहाँ पर आएगा क्योंकि यहाँ पर इस कार्बन के पास स्पेस ही नहीं है कि ये डबल बाण बना पाएगा। अगर हाइड्रोजन होता तो कुछ पॉसिबिलिटी होती, लेकिन हाइड्रोजन ही नहीं है इसके पास तो क्या निकालेगा, तो डबल बांड यहाँ पर आएगा। डबल बांड आ गया हमारे यहाँ पर, यहाँ पर एक हाइड्रोजन अब नीचे की साइड आ जाएगा, एक हाइड्रोजन अब यहाँ पर बचा और जो दूसरा हाइड्रोजन था वो यहाँ पर आ जाएगा। देखो इस कार्बन का बांड काउंट करो आप, वन टू थ्री और ये डबल बॉन्ड वाला फोर, और एक हाइड्रोजन है, एक हाइड्रोजन यहाँ वाला निकल कर ये यहाँ पर आ जाता है। अब इसको देख लेते हैं तीसरा एग्जाम्पल हमारा। इसमें हमारे पास कार्बोनिल कंपाउंड नहीं है, वो डायरेक्टली हमें दिया हुआ है ये एन एच टी एस, इसको हमें यहाँ से निकालना है। अब इसको निकालने के बाद इसके बगल वाले कार्बन पर हमें डबल बॉन्ड, या तो डबल बॉन्ड इस साइड या तो डबल बॉन्ड इस साइड। अब ये अगर हम डबल बॉन्ड इस साइड करते हैं तो यहाँ पर एक हाइड्रोजन है, डबल बॉन्ड इस साइड आ तो सकता है, लेकिन क्या बताइए डबल डबल ज़्यादा स्टेबल होगा या फिर डबल सिंगल डबल कंजुगेशन वाला ज़्यादा स्टेबल होगा। जो हमारा कंजुगेशन में वो ज़्यादा स्टेबल होगा, इसलिए हमारे पास वही बनेगा। डबल बॉन्ड हमारा जो है वो यहाँ पर आएगा। चलिए मैं उधर दिखा देता हूँ।
इधर का जो पोर्शन है उसको हम ऐसे ही बना देंगे। फिर उसके बाद वन टू थ्री फोर, ये रहा one two three four, double bond भी, ये एक हमारा डबल बॉन्ड यहाँ पहले से था और दूसरा वाला डबल बॉन्ड डबल डबल ना होकर डबल सिंगल डबल कंजुगेशन में हो आएगा। कंजुगेशन में इधर रेजोनेंस में भी जा सकता है, तो ये वाला ज़्यादा स्टेबल बनेगा, तो हमारा ये वाला प्रोडक्ट बनता है। तो ये हो गई हमारी Shapiro reaction. इससे पहले की वीडियो में हम बम्फार्ड स्टीवेंस पढ़ ही चुके हैं। बम्फार्ड एंड Shapiro दोनों जो बहुत बार बता चुका हूँ कि मैं दोनों एक जैसी रिएक्शन है। तो अगर आपको अभी भी कोई कन्फ्यूज़न है इसमें तो आप मुझे नीचे कमेंट कर पूछ सकते हैं। बाकी Shapiro reaction में बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त, खुदा हाफिज़।